हेलो एंड नमस्कार, मेरा नाम है पल्लवी और आज हम सीखने वाले हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसे कहते हैं fluency fluency in English. पर उसके पहले please like my video and subscribe my channel. Now fluency ये वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा कि आपकी इंग्लिश फ्लुएंट नहीं है, आप fluently बात नहीं कर पाते हो, आपकी लैंग्वेज में fluency नहीं है। बट ये fluency है क्या? Fluency बहुत सिंपल है। Fluency का मतलब है बिना रुकावट के बात करना। तो आप जब भी हिंदी बात करते हो या फिर मराठी में बात करते हो तो आप कहीं भी स्टॉप नहीं हो जाते बीच में कि अरे मुझे ये वर्ड याद नहीं आ रहा है। बट इंग्लिश में शायद ये हो सकता है क्योंकि आपको वो दस रूल्स नहीं पता है जिसके बेसिस पे आपकी fluency बढ़ सकती है। Yes, so today we are going to know ten rules of fluency जिससे आप इंग्लिश बहुत ईजिली बोल सकते हो और आपको किसी चीज़ का डर भी नहीं रहेगा, राइट right? सबसे पहले जो आपका रूल है वो है थिंक इन इंग्लिश। ये गलती बहुत लोग करते हैं कि जब भी आपको कोई सेंटेंस बोलना है तो हम सोचते हिंदी में है और बोलते इंग्लिश में है, तो ऑब्वियसली आपका सेंटेंस गलत ही होगा। इससे अच्छा है कि आप अगर सोचना ही इंग्लिश में करोगे तो ऑटोमेटिकली बोलने में भी आसानी होगी। सो थिंक इन इंग्लिश, ये है सबसे पहला रूल। आपका जो दूसरा रूल है वो है कहीं भी, कभी भी और कहीं भी डायरेक्टली हिंदी से इंग्लिश में सेंटेंसेस ट्रांसलेट नहीं करने हैं, बिकॉज जो इंग्लिश का सेंटेंस फॉर्मूला है और जो हिंदी का सेंटेंस फॉर्मूला है वो दोनों अलग-अलग है। तो ऑब्वियसली अगर आप हिंदी से इंग्लिश में करोगे तो आपका सेंटेंस गलत ही होगा। So second rule is no literal translation, do not translate from Hindi to English. इससे अच्छा है इंग्लिश में ही सोचो और इंग्लिश में ही बोलो, राइट right? तीसरा तीसरा रूल है जब भी आपसे कोई इंग्लिश में बात करता है तो सुनो वो क्या कह रहा है, कैसे कह रहा है, वो कौन से sounds पे बोल रहा है, कौन से sounds आपको सुनाई दे रहे हैं, तो आपको कोई भी वर्ड बोलने में आसानी होगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं बोल रही हूँ प्रोफेशन, तो प्रोफेशन बोलते वक्त मैं कौन-कौन से sounds इस्तेमाल कर रही हूँ, वो है प्रो, फ, ए एंड शन, करेक्ट? सो ये आपको सुनना है, always listen and repeat. So जब भी आप कोई नया वर्ड सुनोगे तो उसे सुनो और उसे repeat भी करो। उसके बाद नेक्स्ट रूल जो है वो बहुत ईजी है, talk to the mirror. Mirror आप आईना।
घर पे आपका जो आईना होगा, अगर आप कोई नई लैंग्वेज सीखते हो तो आईने के सामने खड़े होके वही लैंग्वेज में आप बात करोगे। इससे दो फ़ायदे होंगे। एक, आपको ये समझेगा कि आप किस तरह से बात कर रहे हो, और सेकंड, आपको खुद के sounds भी सुनाई देंगे और आपको समझ में भी आएगा कि सामने वाला ये समझ पाएगा या नहीं। जो मैं बोल रही हूँ वो मैं आईने के सामने बोलूँगी तो ऑटोमेटिकली मुझे ये समझ में आएगा कि मुझे ये समझ में आ रहा है या नहीं। अगर आपको समझ में आ गया तो दूसरे को भी समझ में आ ही जाएगा, right? So first think in English, second do not do literal translation, right? तीसरा है Listen and repeat, सुनो और बोलो, राइट? उसके बाद जो आता है talk to the mirror. Mirror से बात करना सीखो। मिरर से बात करने से बहुत इजी जाता है कोई भी। ये एक्टर्स क्या करते हैं, एक्टर्स आईने के सामने खड़े होके ही डायलॉग बोलते हैं, जिसकी वजह से उनका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है एंड ऑटोमेटिकली उनको समझ में आता है कि मैं जो बोल रहा हूँ वो सामने वाले को समझ रहा है या नहीं। एंड then आप sounds पे भी ध्यान दोगे। जो इंसान आपके सामने खड़ा है वो जो भी शब्द बोल रहा है उसका साउंड क्या है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद the next rule is tongue twisters. बहुत फनी गेम है, बहुत अच्छा गेम है, बट आपके हर एक प्रोनाउंसिएशन को, उच्चारण को बहुत क्लियर करेगा। जैसे हिंदी में बहुत फेमस tongue twister है कच्चा पापड़ पक्का पापड़, वैसे ही हिंदी इंग्लिश में भी करीब करीब 50 ऐसे tongue twisters है जो आपको हेल्प करेंगे। उसमें से एक मैं खुद आपको बताती हूँ, she sells sea shells on the sea shore. तो यहाँ पे क्या होता है, आपका एस का जो एस और श का जो प्रोनाउंसिएशन है वो क्लियर हो जाता है। या फिर रोड रोलर, इसमें आपका र का प्रोनाउंसिएशन क्लियर हो जाता है। तो ऐसे 50 tongue twisters है जो आप रेफर कर सकते हो। रोज एक भी आप बोलोगे तो ऑटोमेटिकली आपका प्रोनाउंसिएशन अच्छा हो जाएगा। Now the next rule is, कभी भी जिस भी लैंग्वेज में आप बात करना चाहते हो ग्रामर से ज़्यादा fluency पे ध्यान दो। It is completely okay. ठीक है अगर आप ग्रामेटिकली गलत बोल रहे हो, बट अगर आप बीच में रुक ही गए कम्प्लीटली तो लिंक भी नहीं रहती है और सामने वाले को समझता भी नहीं है। So don't break the fluency. Fluency break ना करो। रुका बिना रुकावट के बोलोगे तो ऑटोमेटिकली सामने वाला आपका जो बोलना है वो समझ जाएगा एंड आपकी गलती भी छुपाई जा सकती है। इमेजिन करो कि आप अगर कुछ 200 लोगों के सामने खड़े हो और आपको बोला है कि आज आपको इंग्लिश बोलनी है, ऑब्वियसली एंड ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, आपको एक कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है कि यार इतने सारे लोग मेरे सामने बैठे हैं और मैं इंग्लिश में कैसे बात करूँ।
बट अगर आप बोलने का साहस करते ही हो तो स्टार्ट जस्ट टॉकिंग, सिर्फ बोलना शुरू करो। इट इज़ कम्प्लीटली फाइन कि वो ग्रामेटिकली करेक्ट है या नहीं। जहाँ तक सामने वाले को समझता है, fluency है, वो उनका दिमाग इतना नहीं चलेगा। The person sitting in front of you will not think कि अच्छा इसने ग्रामेटिकली यहाँ पे गलत बोला, राइट right? सिर्फ वो क्या ध्यान देगा कि आप क्या बोल रहे हो इस पे। So next is fluency, keep the fluency in your topics. इसके बाद जो रूल है वो है कॉन्फिडेंस। जो भी करने जाओ, जो भी लैंग्वेज बोलो, कॉन्फिडेंटली बोलो। Don't fumble. फंबल मतलब ऐसे मन ही मन में मत बोलो। Be straight and be confident. Confidence से आप कुछ भी कर सकते हो, बिलीव मी। मतलब ये लैंग्वेज तो बहुत छोटी चीज़ है, बहुत सारी चीज़ें आप कॉन्फिडेंस के साथ कर सकते हो। सो नेक्स्ट रूल जो आपका है वो है कॉन्फिडेंस। इसके बाद जो लास्ट रूल है आपका वो है practice. Practice बहुत ज़रूरी है। एक बार ये वीडियो देख लिया या फिर एक बार आपने कुछ सीख लिया, उसके बाद अगर आप दस दिन तक कुछ नहीं करोगे तो ऑब्वियसली आप भूल जाओगे। So practice is something which is very very important. Practice करते रहना चाहिए तो ही आप किसी भी लैंग्वेज को अच्छे से बोल पाओगे। So think in English, do not translate directly from other language, repeat and listen, sounds पे ध्यान दो, राइट right? उसके बाद practice करो, confident रहो, right? Then talk to yourself, तो मिरर में जाके आपको बोलना है। उसके बाद tongue twisters का practice करो सो that आपको वो fluency आ जाएगी। नेक्स्ट, ग्रामर का सोचने से पहले fluency के बारे में सोचो। ऑलवेज रिमेंबर, fluency बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कोई भी लैंग्वेज सीखोगे बट अगर आप फ्लुएंट नहीं हो तो ऑब्वियसली आपको नोटिस किया जाएगा कि अरे इसने यहाँ पे गलती की है। पर अगर कंटिन्यूसली आप बोलते रहोगे तो लोगों को सोचने का वक्त ही नहीं मिलेगा कि उसने ये ग्रामर सही बोला या ये ग्रामर गलत बोला। So these are the ten rules that you need to follow when you are talking any language. English priority है क्योंकि इंग्लिश बहुत जगह पे बोली जाती है, ग्लोबली बोली जाती है। In fact it's the second language, second most spoken language in the world. मतलब पूरे जहाँ में दूसरे नंबर पे आती है वो है इंग्लिश। सो, अगर ये दस रूल्स आप फॉलो करोगे तो ऑटोमेटिकली आपको कोई भी लैंग्वेज बोलने में, इंग्लिश हो, हिंदी हो या कोई भी लैंग्वेज बोलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। All right then, so I hope कि आप लोग रेडी हो आगे इंग्लिश सीखने के लिए और fluency के लिए ये दस रूल्स फॉलो करोगे। Till then take care and bye bye. But don't forget to like my video and subscribe the channel.